दोस्तों आज के इस वीडियो के अंदर हम आप सभी के साथ में अपनी class 8 history सब्जेक्ट के चैप्टर नंबर सेकंड के पार्ट सेकंड को डिस्कस करने वाले हैं। और अगर आपने अभी तक हमारे पार्ट फर्स्ट की वीडियो को नहीं देखा है तो जाओ माय फ्रेंड्स एक बार उसको देख लो, समझ लो, फिर यहाँ पे आना, ठीक है। तो यहाँ पे कहते हैं soon the company discovered that this was rather difficult for even the puppet Nawab were not always be helpful as the company wanted to be. After all, they had to maintain a basic appearance of dignity and sovereignty if they wanted respect from their subjects. अब माय फ्रेंड्स यहाँ पे आप सभी को बताता है कि भाई बेसिकली सीन क्या होता है। यहाँ तक तो देखो यार मैंने कल आपको एक्सप्लेन कर दिया था, ठीक है, तो आज हमने यहाँ से स्टार्ट किया है। अब यहाँ पे बताता है कि भाई जो कंपनी थी ना, उन्होंने देखा कि भाई जो हम अपने पपेट नवाब यहाँ पे गद्दी के ऊपर बैठाते हैं वो भी हमारे लिए इतना अच्छा साबित यहाँ पे नहीं हो पा रहा है, क्योंकि यार उसको अपनी सोवर्जिनिटी और अपनी मतलब कि सेल्फ रिस्पेक्ट के लिए जनता के अंदर दिखाने के लिए बहुत बार कंपनी की बातों को नकारना भी पड़ता था, ठीक है। उसके बाद बताता है what could the company do, तो फिर कंपनी ने क्या किया। When Mir Jafar protested, the company dispo-, deposed him and installed Mir Qasim in his place. तो उन्होंने क्या किया, मीर जफर को वहाँ से हटा दिया, उसकी जगह माय फ्रेंड्स वो फिर यहाँ पे मीर कासिम को लिया गद्दी के ऊपर। When Mir Qasim complained, he in turn was defeated in battle fought at Buxar. और यहाँ पे जब मीर कासिम से उन लोगों को कंप्लेंट हुई तो उसको यहाँ पे बक्सर के युद्ध के अंदर माय फ्रेंड्स उन लोगों ने हरा दिया, ठीक है। उसके बाद बताता है driven out of Bengal and Mir Jafar was reinstalled. और फिर क्या किया कि भाई यहाँ पे मीर कासिम को हटा के दोबारा से उसकी जगह पे माय फ्रेंड्स वो मीर जफर को ले आए। The Nawab had to pay rupees 5 lakh every month, but the company wanted more money to finance its wars and meet the demands of trade and its other expenses. अब माय फ्रेंड्स यहाँ पे बताता है कि भाई जो भी वहाँ पे नवाब बनता उसको 5 लाख के करीब रुपये हर महीने कंपनी को देने पड़ते थे। लेकिन यहाँ पे क्या हुआ कि भाई कंपनी ने देखा कि भाई हमें और ज़्यादा पैसों की यहाँ पे ज़रूरत पड़ेगी अपने और कामों को फाइनेंस करने के लिए, अपनी और चीज़ों को पूरा करने के लिए। It wanted more territories and more revenue. उनको और रिवेन्यू की यहाँ पे जरूरत पड़ेगी और टेरिटरीज की भी जरूरत पड़ेगी। यहाँ पे बताता है by the time Mir Jafar descended in 1765 the mood of the company had changed, having failed to work with the puppet Nawabs. Clive declared we must indeed become Nawab ourselves. अब माय फ्रेंड्स यहाँ पे बताने लगे कि भाई फिर कंपनी ने क्या देखा कि भाई जो मीर जफर है वो भी उनकी ज़रूरतों को पूरा नहीं कर पा रहा, तो उन्होंने सोचा कि भाई अब जो भी नवाब है हम उसको हटा देंगे और खुद से ही नवाब बनेंगे। ये बात यहाँ पे क्लाइव ने डिसाइड की, ठीक है। उसके बाद माय फ्रेंड्स यहाँ पे बात निकल के आती है दी नवाब कंप्लेंट्स की, भाई जो नवाब थी उसकी क्या कंप्लेंट्स यहाँ पे रहती थी। In 1733 the Nawab of Bengal said this about the English trader. और यहाँ पे जो भी माय फ्रेंड्स ये बातें हैं ये एक आपका जो राजा था उसने लिखी थी, जो इंग्लिश ट्रेडर थे ना माय फ्रेंड्स उनके खिलाफ। यहाँ पे बताता है when they first came into the country they petitions the then government in a humble manner for liberty to purchase a spot of ground to build a factory house upon, which was no sooner granted but they built a strong fort, surrounded it with a ditch which has communications with the river and mounted a great number of guns upon the walls. They have ent-, uh, enticed several merchants and the other to go and take protections under them, and they collect a revenue which amounts to rupees 1 lakh. They rob and plunder and carry great number of the king's subjects of both sexes into slavery into their own country. अब माय फ्रेंड्स यहाँ पे भाई आपका जो एक नवाब था उसने अपनी शिकायतों के अंदर ये बात बताई कि भाई स्टार्टिंग में तो ये लोग व्यापारी बन के आए थे, व्यापारी बन के आए तो ये लोग हमसे बहुत अच्छे थे, हमसे रिक्वेस्ट करते थे, रिक्वेस्ट करके इन्होंने हमसे थोड़ी सी ज़मीन मांगी। उस ज़मीन मांग के इन लोगों ने कहा कि हम यहाँ पे अपना भाई थोड़ा सा मतलब रहने के लिए कुछ बनाएंगे, लेकिन उन्होंने वहाँ पे फैक्ट्री बनानी, फैक्ट्री बनाने के बाद माय फ्रेंड्स उसको चारों तरफ से ऐसे बाउंड्री कर ली और बाउंड्री के ऊपर माय फ्रेंड्स इन लोगों ने ऐसे गन्स को लगा दिया, ठीक है। अब यहाँ पे बताते हैं कि फिर इन लोगों ने यहाँ पे रिवेन्यू इकट्ठा करना भी स्टार्ट कर दिया और जो हमारे यहाँ के लोग थे उनको पकड़ के वो वहाँ पे लेके जाने लगे अपने देश, और वहाँ पे लेके जाने के बाद उनसे यहाँ पे नौकरों की तरह काम कराने लगे। Finally, in 1765, the Mughal emperor appointed the company as the Diwan of province of Bengal. और यहाँ पे माय फ्रेंड्स 1765 के अंदर जो नवाब था, जो मुगल एम्परर था, उसने कंपनी को अपॉइंट कर लिया एज अ दीवान। किस चीज़ का दीवान? जो कि आपकी बंगाल की प्रोविंस थी, आई मीन जो बंगाल की स्टेट थी उसका दीवान। The Diwan allowed the company to use the vast revenue resource of Bengal. और माय फ्रेंड्स अब जो दीवान बन चुका है तो वो वहाँ पे जितना भी रिवेन्यू इकट्ठा होता है उसका एक मालिक एक तरीके से बन जाता है। This solved a major problems that the company had earlier faced. और इसने कंपनी की बहुत सारी ज़रूरतों को मतलब पूरा कर दिया और जो कंपनी की प्रॉब्लम्स थी उनको सोल्व कर दिया। From the early eighteen century its trade with India had expanded. और यहाँ पे आपकी जो एटीन सेंचुरी की जब शुरुआत हुई तो इंडिया के साथ इनका जो व्यापार था माय फ्रेंड्स वो यहाँ पे बढ़ा, ठीक है। फिर बताता है but it had to buy most of the goods in India with gold and silver imported from Britain. This was because at this time Britain had no goods to sell in India. और माय फ्रेंड्स यहाँ पे सीन क्या होता था कि भाई अंग्रेजों के पास कोई ऐसा खुद से सामान नहीं था जिसको वो भारत में बेच सकें और यहाँ से जो हमारे सामान को वो खरीदते हैं उसको खरीद सके उसके बदले में। तो यार वो लोग क्या करते थे, अपने वहाँ से सोना चांदी लेके आते थे बैगों में भर भर के, उस सोना चांदी को हमको देते थे, उसके बदले में माय फ्रेंड्स हम उनको सामान देते थे। तो कुछ ऐसा सीन अभी तक चल रहा था।
The outflow of gold from Britain slowed after the Battle of Plassey and the entire stopped after the assumption of Diwani. Now revenue from India could finance company expenses. These revenues could be used to purchase cotton and silk textile in India, maintain company troops and meet the cost of building the company fort and the officers at Calcutta. अब माय फ्रेंड्स यहाँ पे बेसिकली आप सभी को क्या सीन बताते हैं कि भाई फिर क्या हुआ, जो आपका प्लासी का युद्ध हुआ हमने उसके बारे में आपको बताई थी, प्लासी का आपकी बैटल हुई, उसके बाद कंपनी ने आधा कर दिया, आई मीन जो वो अपने वहाँ से गोल्ड और सिल्वर के सिक्के लेके आते थे उसके बदले में यहाँ से सामान खरीदते थे, इस चीज़ को उन्होंने आधा कर दिया। और फिर वो हमारे यहीं से क्या लेने लगे, रिवेन्यू इकट्ठा करने लगे, यानी कि हमारे लोगों से ही कर वसूलते और उस कर से ही माय फ्रेंड्स वो यहाँ पे जो भी उनको सामान खरीदना होता खरीद लेते और फिर अपने देश में उसको ले जाते। लेकिन ये चीज़ माय फ्रेंड्स तब उनको दीवानी यहाँ पे मिल गई ना, आई मीन रिवेन्यू कलेक्ट करने की वो जो राइट थी वो मिल गई। उसके बाद माय फ्रेंड्स उन्होंने बिल्कुल ही वहाँ से सोना चांदी लाना बंद कर दिया और टोटली यार हम ही से कर वसूलते और उसी कर से वो अपना सामान यहाँ पे खरीदते और उसको अपने देश में ले जाते। ठीक है, तो आप समझ रहे हैं कि यार इससे किसका शोषण यहाँ पे माय फ्रेंड्स हो रहा है। उसके बाद चलो आपको बताते हैं कंपनी ऑफिशियल्स बिकेम नबूब्स। अब माय फ्रेंड्स जो कंपनी के ऑफिशियल्स थे वो आपके नबूब्स बन गए थे। बताता है what did it mean to be nawabs, कि भाई नवाब्स का इससे क्या मतलब है। It meant of course that the company acquired more power and authority, कि इसका मतलब ये है कि भाई जो कंपनी थी उसके पास और पावर आ गई थी और अथॉरिटी आ गई थी। But it also mean something else, इसका बस बट कुछ और मतलब भी निकलता है। Each company servant began to have vision of having like nawabs, क्योंकि जो हर एक कंपनी का यहाँ पे माय फ्रेंड सर्वेंट था उसका ये था, सोचता था मन में कि भाई मैं एक नवाब की तरह यहाँ पे रहूँ। After the Battle of Plassey, the actual Nawab of Bengal were forced to give land and vast sum of money as personal gifts to the company official. अब यहाँ पे प्लासी के युद्ध के बाद हुआ क्या कि जो नवाब बना बंगाल का उसको फोर्स किया गया कि वो कंपनी के जो ऑफिशियल्स हैं उनको गिफ्ट दे, वो भी बहुत बड़ी मात्रा में दे। Robert Clive himself amassed a fortune in India. और यहाँ पे माय फ्रेंड्स जो यहाँ पे रॉबर्ट क्लाइव थे उन्होंने खुद भी एक सपना देखा था इंडिया के अंदर। He had come to Madras from England in 1743 at the age of 18। और माय फ्रेंड्स वो 18 साल के यहाँ पे इंग्लैंड से आपके मद्रास के अंदर आ गए थे चेन्नई में। When in 1767 he left India, his Indian fortune was worth. My friends यहाँ पे आप सभी को बताते हैं कि जैसे वो इंडिया से यहाँ पे गए तो उस टाइम पे यार जो उनका फॉर्चून था माय फ्रेंड्स उसके मतलब कि वहाँ पे करीब इतने सारे पैसे वो अपने साथ लेके गए। Interestingly, when he was appointed governor of Bengal in 1764, he was asked to remove corruptions in company administration, but he was himself Uh, cross-examined in 1772 by the British Parliament, which was suspicious of his vast wealth. Although he was acquitted, he committed suicide in 1774. अब माय फ्रेंड्स यहाँ पे बताता है कि भाई 1764 के अंदर जब ये बंगाल के खुद से वो बने हुए थे गवर्नर, तो उनके पास ऑर्डर आया कि भाई आपको कंपनी के अंदर से जो करप्शन यहाँ पे हो रहा है उस करप्शन को बिल्कुल ख़त्म करना है। लेकिन यार जब 1772 के अंदर पार्लियामेंट में पाया गया कि भाई जो रॉबर्ट क्लाइव थे वो खुद भी यार एक करप्ट थे और इन्हीं के साथ में ये करप्शन करते थे, तो माय फ्रेंड्स यहाँ पे यार उनकी मतलब कि सारी वेल्थ को देखा गया, उसके बेस पे ये कंक्लूजन यहाँ पे निकला, तो उन्होंने यहाँ पे खुद से सुसाइड कमिट कर लिया, आई मीन वो सुसाइड कर लिया उसने अपना खुद से 1774 के अंदर। और ये है माय फ्रेंड्स हमारी सोर्स 3, ठीक है। बाकी चलो अब आपको आगे बताते हैं how did Clive see himself, कि भाई जो क्लाइव था वो खुद को कैसे देखता था। At his hearing in front of a committee in Parliament, Clive declared that he had shown admirable resistant restraint after the Battle of Plassey. This is what he said. Consider the situation in which the vice, uh, victory at Plassey he had placed me. A great prince was dependent on my pleasure, on opulent city, on opulent city lay at my mercy. Its richest bankers bid against each other for my smiles. I walked through wallets which were thrown open to me alone, piled on either hand, and gold and jewels. Mr. Chairman, at this moment I stand astonished at my moder- moderation. However, not all company officials succeed in making money like Clive. Many died an early death in India due to the disease and war, and it would not be right to regard all of them as corrupt and dishonest. My friends यहाँ पे जो उसकी बता रखी है कि भाई क्लाइव अपने आप को कैसा दिखता था। क्लाइव यहाँ पे बताता है, आई मीन सो मतलब बताता है या फिर सोच लो कि अपने आप को सोचता है वो, मतलब कि यहाँ पे कहता है जब वो पार्लियामेंट के अंदर होता है कि भाई जब मैंने प्लासी के युद्ध को जीता तो मुझे लगा कि भाई देखो इतना बड़ा राजा है वो भी मेरे सामने यहाँ पे झुका हुआ है, उसकी जो सारी मतलब कि जो सोना चांदी है वो मेरा होने वाला है, तो मेरा सब कुछ होने, लेकिन मैंने तभी भी वहाँ पे अपना ज़्यादा वो नहीं किया और तभी भी मैं वहाँ पे मॉडरेट रहा, मतलब कि मैंने करप्ट नहीं किया। उसने अपने आप को यहाँ पे डिफेंड करने की कोशिश की। बेसिकली ये कुछ बातें यहाँ पे बताना चाहता है माय फ्रेंड्स। फिर यहाँ पे कहते हैं कि जो कंपनी के सभी ऑफिशियल्स थे यहाँ पे, जैसे कि आपका क्लाइव था और भी ऑफिशियल्स आए होंगे, सभी यार इतना सारा पैसा यहाँ पे इंडिया के अंदर नहीं बना पाए। वो इसलिए नहीं बना पाए माय फ्रेंड्स क्योंकि कुछ तो यार वॉर के अंदर मर गए और किसको यार बीमारी भी हो गई, ठीक है। कुछ ही यहाँ पे सक्सेसफुल हो पाए, लेकिन आपको पता है कि क्लाइव ने भी बाद में क्या सुसाइड कर लिया था। अब बताता है many of them came from humble backgrounds and their uppermost desire was to earn enough in India. और माय फ्रेंड्स यहाँ पे बताता है कि बहुत सारे यहाँ पे हम्बल बैकग्राउंड से आए थे, तो माय फ्रेंड्स उनकी डिज़ायर, उनकी इच्छा यही थी कि हम इंडिया के अंदर बहुत सारा पैसा कमाएं। Return to Britain and lead a comfortable life, और फिर हम ब्रिटेन जाके कंफर्टेबल लाइफ व्यतीत करें। Those who manage to return with wealth led fleshly lives and the flaunted their riches. They were called nabobs. और माय फ्रेंड्स उन्हीं को हम क्या बोलते हैं, नबूब बोलते हैं। किनको नबूब बोलते हैं? जो कि यार इंडिया के अंदर आए, काफ़ी सारा पैसा उन लोगों ने यहाँ पे कमाया, फिर अपने देश वापस गए और वहाँ पे जाके एक मज़ेदार ज़िंदगी उन लोगों ने बिताई। An anglicized version of the Indian word Nawab. They were often seen as the up, uh, upstarts and the social climber in the British society and were ridiculed or made fun of in plays and cartoons. Company rules expands. तो चलो माय फ्रेंड्स अब आपको बताते हैं कि जो कंपनी का रूल था वो कैसे यहाँ पे एक्सपेंड हुआ। If we analyse the process of annexation of India state by the East India Company from 1757 to 1857, certain key aspects emerged. The company rarely launched a direct military attack on an unknown territory. Instead, it used a variety of political, economic and diplomatic methods to extend its influence before annexing an Indian kingdom. अब माय फ्रेंड्स यहाँ पे बताते हैं कि भाई जो अंग्रेज लोग थे उन्होंने डायरेक्टली अपना मतलब कि एकदम से ऐसे बड़े नहीं हो गए वो। उन लोगों ने स्टार्टिंग में ये देखा कि भाई, और एक उनकी खास बात भी माय फ्रेंड्स ये बताते हैं कि वो कभी भी ऐसे अटैक नहीं करते थे। मानो ये आपका अंग्रेज है और इसको इस राज्य के बारे में कोई जानकारी यहाँ पे नहीं है, अब सीधा जाके वहाँ पे अटैक कर दिया। तो माय फ्रेंड्स ऐसा भी वो लोग नहीं करते थे। वो यहाँ पे पॉलिटिकल तरीके से, इकोनॉमो-, इकोनॉमिक तरीके से, डिप्लोमेटिक तरीके से, इन तरीकों का यूज़ करके सबसे पहले वो अपना वहाँ पे इन्फ्लुएंस जमाते थे, उसके बाद माय फ्रेंड्स अटैक करके उस किंगडम को अपने अंडर में लेते थे। ठीक है, फिर यहाँ पे बताता है after the battle of Buxar the company appointed residents in Indian states. They were political or commercial agents and their job was to serve and the further the interest of the company. Though the residents, the company officials began interfering in the internal affairs of the Indian states. They tried to decide who was to be the successor of the to the throne and who was to be appointed in administrative post. अब माय फ्रेंड्स यहाँ पे बताते हैं कि भाई इन लोगों ने बाद में अपनी एक जॉब निकाल दी थी रेजिडेंट्स के लिए। उन रेजिडेंट्स का काम ही यही था कि वो कंपनी के लिए यहाँ पे काम करे और उनका काम ये था कि भाई ये देखिए कि भाई इस थ्रोन पे मीन्स गद्दी पे इसके बाद कौन बैठेगा। उसके बाद बताते हैं sometimes the company force the states into a subsidiary alliance. According to the terms of this alliance, Indian rural were not allowed to have their independent armed forces. They were to protected by the company but had to pay for the sub, uh, subsidiary forces that the company was supposed to maintain for the purpose of this protection. और माय फ्रेंड्स यहाँ पे आप सभी को बताते हैं कि बहुत बार यहाँ पे जो कंपनी थी उन्होंने राजाओं को मना कर दिया था कि आप एक काम करो, अपने साथ में कोई भी सेना मत रखो, हम आपको अपनी सेना देंगे जो कि आपको बचाएगी, लेकिन उसके बदले में आपको हमें पैसा देना पड़ेगा।
If the Indian rulers fail to make the payment then part of their territory was taken away as penalty. और माय फ्रेंड्स अगर वो वहाँ पे भाई यहाँ पे मतलब चूक जाते जो हमारे राजा थे उनको उनका फ़ाइन देने में, या फिर जो उनकी मतलब आप ये लगा लो जो वो प्रोटेक्शन दे रहे हैं उस प्रोटेक्शन की फ़ीस देने में, तो वो बदले में क्या करते थे कि भाई उसकी किसी म-, कोई ज़मीन का कोई टुकड़ा यहाँ पे अपने अंडर उसको ले लेते थे और कहते थे कि भाई ये आपकी पेनल्टी हमने काट ली है। For example when Richard Wellesley was governor general the Nawab of Awadh was forced to give over half of his territory to the company in 1801। अब यहाँ पे एग्जाम्पल के तौर पे आप सभी को बताता भी है कि भाई जो आपके रिचर्ड वेल्सली जब गवर्नर थे तो जो अवध के आपके नवाब थे वहाँ पे उनकी पूरी आधी टेरिटरी को उन्होंने ले लिया था 1801 के अंदर ही, as he failed to pay for the subsidiary forces, क्योंकि माय फ्रेंड्स जो सब्सिडरी फोर्सेस था वो उसका वहाँ पे पे नहीं कर पाया था। अब बताता है Hyderabad was also forced to cede territories on similar grounds, और जो आपकी हैदराबाद थी उसकी टेरिटरी के साथ भी माय फ्रेंड्स कुछ ऐसा ही सीन यहाँ पे हुआ था, ठीक है। उसके बाद चलो यार अब यहाँ पे आपको एक्टिविटी गिवन है तो ये आपका वर्क है, मैं एक बार बता देता हूँ बेसिकली यहाँ पे क्या कहते हैं। तो यहाँ पे कहते हैं imagine that you are a young company officials who has been in India for a months. कि आप मानो कि भाई आप कोई एक जवान कंपनी के ऑफिसर हो और आप इंडिया के अंदर कुछ मतलब कि महीनों के लिए भेजे गए हो। Write a letter home to your mother telling her about your luxurious life and the contrasting it with your earlier life in Britain. फिर आप एक काम करो, अपनी मम्मी को एक लेटर लिखो ब्रिटेन के अंदर और बताओ कि भाई आप मतलब कि अब मैं इंडिया के अंदर कैसी मज़ेदार लाइफ बिता रहा हूँ और ब्रिटेन के अंदर मेरी लाइफ यहाँ पे कैसी थी। तो माय फ्रेंड्स ये एक्टिविटी है, ये आपकी हेल्प करेगी यहाँ पे जानने को कि भाई अंग्रेज अपने पर्सपेक्टिव से वहाँ पे क्या सोचते होंगे, कैसे वो लोग यहाँ पे रहते होंगे, ठीक है। बाकी माय फ्रेंड्स आप इस पिक्चर को देखो, ये देखते हैं आपको क्या बात बताती है। तो यहाँ पे लिखा हुआ है Nawab Sirajuddaula of Awadh with his son and the British resident painted by the Tilly Kettle Oil. The the treaties that followed the Battle of Buxar forced Nawab Sirajuddaula to give up much of his authority. Here, however, he poses in regal splendor, towering over the residents. और माय फ्रेंड्स यहाँ पे बताते हैं कि जो उन्होंने रेजिडेंट पोस्ट यहाँ पे बनाई थी उसके साथ में सिराजुद्दौला की यहाँ पे पिक्चर आपको देखने को मिल जाती है। और यहाँ पे बेसिकली ये पिक्चर आपकी तब की है जब आपकी बैटल ऑफ बक्सर मतलब होने ही वाली थी, ठीक है। और उन्होंने उस टाइम पे नवाब को फोर्स किया था, आपने ये तो पहले ही स्टडी यहाँ पे कर लिया है, ठीक है। उसके बाद चलो यार अब आपको बताते हैं what power did the resident have, कि भाई जो उन्होंने रेजिडेंट की एक पोस्ट बनाई थी अंग्रेजों ने, आखिर इसके पास क्या पावर थी, ठीक है। अब यहाँ पे बताता है this is what James Mill the famous economist and the political philosopher from the Scotland wrote about the residents appointed by the company. और माय फ्रेंड्स जो ये हम स्टडी करने वाले हैं ये आपके लिखा है जेम्स मिल ने, जो कि आपके एक पॉलिटिकल फिलोसफर थे और आपके एक फेमस इकोनॉमिस्ट भी थे, ठीक है। उन्होंने बताया कि भाई जो रेजिडेंट्स कंपनी अपॉइंट करती थी आखिर वो क्या होते, उनके पास क्या पावर होती थी।
We place a resident who really is king of the country, whatever injunctions of non-interference he may act under, as long as the prince act in perfect sub, uh, subservience and does what is agreeable to the residents, that is to the British government, things go on quietly. They are managed without the resident appearing much in, ad-, in the administration of affairs, but when anything of different nature happens, the moments the prince take a course which the British government think wrong, then comes clashing with the disturbance, James Mill injunction, instructions और सबसर्विस सबमिसिवनेस। माय फ्रेंड्स, यहाँ पे आप सभी को बेसिकली क्या बताते हैं कि भाई बेसिकली सीन क्या होता था कि जो एक कंपनी के रेजिडेंट्स होते थे राजा के दरबार में रहते थे, ठीक है। अब यहाँ पे अगर राजा सारे वही काम कर रहा है जो कि उसको कंपनी ने बोला है करने के लिए, तो बिल्कुल ठीक बात है, कोई दिक्कत नहीं, करने दो उसको जो कर रहा है। लेकिन अगर वो थोड़ा सा भी यहाँ पे गलत चलता है या फिर कोई और तरीके के काम करता है जो कि कंपनी को लगता है कि भाई उसके मतलब के नज़रिए से गलत हो सकते हैं, ठीक है, तो कंपनी वहाँ पे इंटरफेरेंस करेगी, ठीक है माय फ्रेंड्स। बस यही बात आपको यहाँ पे समझा रहा है। उसके बाद आपको बताता है टीपू सुल्तान के बारे में, जिसको हम बोलते हैं टाइगर ऑफ मसूरी। फिर कहते हैं the company resorted to direct military confrontations when it saw a threat to his political and economic interest. This can be illustrated with the case of the southern Indian state of Mussoorie. और माय फ्रेंड्स, कंपनी ने यहाँ पे रिस्टोर्ड किया एक मिलिट्री कन्फ्रंटेशन की, भाई वहाँ पे डायरेक्ट मिलिट्री को भेज दिया। जब उन्होंने को पता चला कि भाई यहाँ पे हमारी पॉलिटिकल और जो इकोनॉमिक इंटरेस्ट है उनके लिए एक थ्रेट पैदा हो सकता है मसूरी के अंदर। Mussoorie had grown in strength under the leadership of powerful ruler like the Hyder Ali and his famous son Tipu Sultan. और माय फ्रेंड्स, मसूरी एक पावरफुल स्टेट यहाँ पे बन रही थी आपकी, किसके कंट्रोल में? वो थी आपकी हैदर अली के और उसके सन टीपू सुल्तान के कंट्रोल में फ्रॉम 1782 टू 1799। ये आपके टीपू सुल्तान के बारे में बता रखा है। फिर बताते हैं Mussoorie control the profitable trade of the Malabar coast where the company purchase pepper and cardamom. My friends, यहाँ पे सभी को बताता है कि भाई जो आपकी मसूरी थी वो उनकी जो मालाबार कोस्ट थी उसको कंट्रोल करके रखी हुई थी, जहाँ पे जो अंग्रेज थे उनको पेपर खरीदना पड़ता था और साथ में आपका कार्डमोम, ठीक है। In 1785 Tipu Sultan stop the export of sandalwoods, pepper and cardamom through the ports of this his kingdom and disallowed local merchants from trading with the company. He also established a close relationship with the French in India and modernize his army with their help. और माय फ्रेंड्स, यहाँ पे बताते हैं कि टीपू सुल्तान ने क्या किया, यहाँ पे जो कंपनी सैंडलवुड खरीदने आती है, पेपर और कार्डमोम, इन सभी को बंद कर दिया कि हम कंपनी के साथ में ट्रेड नहीं करेंगे। साथ में जो वहाँ के उनके लोकल व्यापारी थे उनको भी मना कर दिया कंपनी के साथ कुछ लेन देन करने से। और साथ में माय फ्रेंड्स, जो फ्रेंच हमारे इंडिया में आते थे उनके साथ में अच्छा रिलेशन उन लोगों ने बनाने की कोशिश की और उन्हीं के मॉडर्न वेपन्स का यूज़ करके वो अपनी आर्मी को और स्ट्रॉन्ग यहाँ पे बना रही थी, ठीक है। तो माय फ्रेंड्स, यहाँ पे आपके जो ये पिक्चर दिखाई है ना, यहाँ पे ये वाली पिक्चर देख लो आप, आपकी बुक के अंदर ज़्यादा बड़ी होंगी। और ये पिक्चर आपके टीपू सुल्तान के बारे में, यहाँ पे इनके बारे में कुछ बात बताता है और कहता है कि Cornwallis receiving the sons of Tipu Sultan as hostage painted by the Daniel Ormini, और ये आपके डैनियल ओरमिनी की पेंटिंग है। उसके बाद बताता है the company force were defeated by the Hyder Ali and Tipu Sultan in several battles built in 1792 attack by the combined force of the Maratha, the Nizam of Hyderabad and the company. Tipu Sultan was forced to sign a treaty with the British by which two of his sons were taken away as hostage. British painted painters always liked painting scenes that showed the triumph of the British power. और माय फ्रेंड्स यहाँ पे बेसिकली बताते हैं कि भाई हैदर अली और टीपू सुल्तान ने मिलकर अंग्रेजों को काफ़ी बार युद्ध के अंदर हराया था, लेकिन जब आपका कंबाइंड फोर्सेस के साथ युद्ध हुआ, जैसे कि आपके मराठा आ गए, निजाम आ गए हैदराबाद से और साथ में कंपनी आ गई, तो जो टीपू सुल्तान थे उनको मजबूरन एक ट्रीटी साइन करनी पड़ी अंग्रेजों के साथ में, जिसके ट्रीटी में क्या हुआ कि जो उनके बच्चे थे उसको वो होस्टेज के अंदर यहाँ पे रखेंगे। तो माय फ्रेंड्स वही कुछ होस्टेज के अंदर उनके बच्चों को लेके जाते हुए अंग्रेजों की पिक्चर यहाँ पे आपको शो कर रखी है, ठीक है। और अंग्रेजों को ऐसी पिक्चर बनाना माय फ्रेंड्स बहुत अच्छा लगता है, जहाँ पे उनको ये दिखने को मिले कि भाई हम अंग्रेज ऊपर हैं और इंडियंस नीचे हैं, ठीक है। तो माय फ्रेंड्स बाकी यार इसी के साथ जो हमारा चैप्टर है माय फ्रेंड्स इसको हम यहाँ पे एंड कर देते हैं आज के हमारे चैप्टर के इस पार्ट को। अब नेक्स्ट चैप्टर की आई मीन नेक्स्ट पार्ट की वीडियो आप सभी को बहुत जल्दी देखने को मिल जाएगी। आपका चैप्टर काफ़ी बड़ा रहने वाला है। आई होप कि आप सभी इसको एंजॉय कर रहे होंगे। तो लाइक करना भाई बिल्कुल भी मत भूलना अगर आपको मज़ा आ रहा है पढ़ने में। अगर आपको नहीं आ रहा तो वो आपकी मर्जी है, लेकिन माय फ्रेंड्स यार इस वीडियो को याद से अपने फ्रेंड्स के साथ में शेयर कर देना, जिससे कि यार उनकी भी हेल्प हो पाए और वो भी नॉलेज को गेन पर गेन कर पाएँ। अगर आप सभी को अगले पार्ट को सबसे पहले देखना है तो माय फ्रेंड्स चैनल को subscribe करना बिल्कुल भी मत भूलना और बेल नोटिफिकेशन कॉल पे सेट कर लेना, जिससे कि हम आप सभी के साथ जब भी अगली वीडियो लेके आएंगे आपके पास जल्दी पहुंच जाएगी, ठीक है। बाकी आपसे मिलते हैं अगली वीडियो में जल्दी, तब तक के लिए माय फ्रेंड्स बाय।